नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर और मैं हूं आपके साथ शेरिन। कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau को भारत के खिलाफ बयान देना पड़ चुका है भारी और अब कनाडा पड़ चुका है अलग थलग। जहां बड़े देश अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश जो हैं वो पहले ही भारत का साथ दे चुके हैं और सुना चुके हैं कनाडा के लिए, तो वहीं दूसरी तरफ अब श्रीलंका के विदेश मंत्री ने भी खरी खोटी सुनाई है कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau के लिए। जी हां, दरअसल आपके लिए बता दें कि भारत और कनाडा के बीच जारी डिप्लोमेट तनाव के बीच अब श्रीलंका का रुख जो है वो सामने आया है। श्रीलंका के विदेश मंत्री Ali Sabry ने एनआई से बात करते हुए कहा है कि कनाडा में आतंकियों को पनाह दे रहे हैं। PM ट्रूडो ने बिना किसी सबूत के भारत के खिलाफ आरोप लगाए हैं। साबरी ने कहा है कि वे देखकर चकित नहीं हुए क्योंकि ट्रूडो पहले भी ऐसे बेतुके आरोप लगा चुके हैं। इससे पहले ट्रूडो ने श्रीलंका को लेकर भी ऐसा ही झूठ बोला था। उन्होंने दावा किया था कि श्रीलंका में नरसंहार हुआ है, जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ था और ये सब बातें सभी लोग जानते हैं। यहीं पर नहीं रुके श्रीलंका के विदेश मंत्री, उन्होंने आगे कहा कि मैंने देखा कि उन्होंने वर्ल्ड वॉर टू में नाजियों के साथ लड़ने वाले किसी शख्स का सम्मान किया। ये नई बात नहीं है कि PM ट्रूडो कई बार अपमानजनक आरोपों के साथ सामने आते हैं जिसका कोई आधार ही नहीं है। कनाडा ने अपने नागरिकों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी अपडेट की है। दूसरी तरफ कनाडा ने भारत में रह रहे अपने नागरिकों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी अपडेट की है, जिसमें उन्हें सावधानी बरतने की सलाह दी गई है। कनाडाई नागरिकों से कहा गया है कि वे अलर्ट रहें, सावधान बरतें, क्योंकि सोशल मीडिया पर कनाडा के खिलाफ विरोध प्रदर्शन और नकारात्मक भावनाएं भड़काई जा रही हैं। दरअसल आपके लिए बता दें कि ट्रूडो ने कहा था कि श्रीलंका में नरसंहार हुआ है और इन्हीं तमाम चीजों को लेकर जो है वहां के विदेश मंत्री आज भारत का समर्थन कर रहे हैं और उन्होंने कहा है कि मैं भारत के साथ हूं। और उन्होंने ये भी बात कही है कि किस तरीके से आतंकियों को जगह दी जा रही है कनाडा में। जी हाँ, ये बड़ी बात जो है वो कही गई है। उन्होंने कहा है कि आतंकवादियों को जो है वो सुरक्षित ठिकाना कनाडा में मिल चुका है और इसी के साथ कनाडाई PM के पास बिना किसी सबूत के अपमानजनक आरोप लगाने का बस एक यही तरीका है जिस तरीके से वो भारत को टारगेट कर रहे हैं। दरअसल आपके लिए बता दें कि मई में जो है वो Justin Trudeau ने श्रीलंका में भी इसी तरीके की बात कही थी। श्रीलंका को लेकर भी वो इसी तरीके के बयानबाजी कर चुके हैं और श्रीलंका में गृह युद्ध खत्म होने की चौदहवीं सालगिरह पर कहा गया था कि उस दौरान हजारों तमिलों ने अपनी जान गंवाई थी, कई लापता और घायल हुए थे, साथ ही कई लोगों ने अपने घर छोड़ने पड़े थे। ट्रूडो ने कहा था कि इसमें मुल्लीवाइक्कल यानी कि काफी ज्यादा नरसंहार भी शामिल है। ट्रूडो ने कहा था कि उनकी संसद ने पिछले साल सर्वसम्मति से 18 मई को तमिल नरसंहार स्मृति दिवस घोषित करने के प्रस्ताव को पारित किया था, इस पर श्रीलंका ने विरोध जताया था। सोमवार को विदेश मंत्री Ali Sabry ने कहा कि ट्रूडो के बयान के बाद से दोनों देशों के रिश्ते जो हैं वो काफी ज्यादा प्रभावित हुए। अगर रिश्ते प्रभावित होने की बात पर नजर डालें तो आज Justin Trudeau के बयान की वजह से जो है वो भारत और कनाडा के रिश्ते भी काफी ज्यादा जो है वो प्रभावित हो रहे हैं। और इस बात को लेकर कल कनाडा के विदेश मंत्री ने भी इस बात को लेकर चिंता जाहिर की थी और उन्होंने ये भी कहा था कि हमारे लिए भारत के साथ रिश्ते बनाए रखना काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। यानी कि एक तरफ जो है वो कनाडा, कनाडा के प्रधानमंत्री अलग थलग पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। लगातार मीडिया सवाल कर रहा है कि भारत के ऊपर निशाना या आरोप लगाने से क्या Justin Trudeau अपनी सरकार को बचा सकते हैं, क्योंकि Justin Trudeau की सरकार को लेकर जो रोष है, जो गुस्सा है, वो कहीं ना कहीं कनाडाई नागरिकों में भी देखा जा रहा है और शायद जो है वो देखा भी जा सकता है कि शायद आने वाले सालों में या महीनों में सरकार ना चली जाए। इस तरीके की चीजें जो है वो कनाडा में बातें भी होने लगी हैं। इसी के साथ अगर हम नजर डालें श्रीलंका के विदेश मंत्री के बयान पर फिर एक बार, तो उन्होंने ये भी कहा है कि किसी को भी एक दूसरे देश के मामले में दखल नहीं देनी चाहिए और ना ही ये बताने की कोशिश करनी चाहिए कि देश कैसे चलाया जाए। इसी के साथ श्रीलंका के विदेश मंत्री ने कहा है कि हम अपने देश में हैं और इसीलिए हम इनसे बेहतर समझते हैं, हम अपने देश को अच्छी तरीके से जानते हैं। ट्रूडो का बयान गलत है और काफी ज्यादा अपमानजनक है। इसी के साथ श्रीलंकाई हाई कमिश्नर जो हैं उन्होंने भी कहा है कि हम भारत के साथ हैं और वहीं भारत में श्रीलंका के हाई कमिश्नर मिलिंद मोरगांड ने कहा है कि कनाडा के आरोप पर भारत की प्रतिक्रिया काफी सख्त रही है। श्रीलंका इस मामले में भारत का समर्थन करता है और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि श्रीलंका के लोगों को आतंकवाद की वजह से नुकसान हुआ है और उनका देश आतंकवाद को लेकर जीरो टॉलरेंस की नीति रखता है। आपके लिए बता दें कि अमेरिका जैसे बड़े देश की बात करें या फिर हम श्रीलंका की बात करें, क्योंकि आतंकवाद से आज ज्यादातर देश जो है वो आतंकवाद के खिलाफ हैं और यही बड़ा कारण है कि भारत भी आतंकवाद के खिलाफ जो है वो जीरो टॉलरेंस की नीति रखता है और इसीलिए आज भारत को जो है तमाम चीजों का समर्थन करना पड़ रहा है। इसी के साथ अमेरिका की तरफ से भी ये कहा गया है कि भारत को जांच में सहयोग करना चाहिए, क्योंकि अमेरिका ने एक बार फिर से Khalistani आतंकी निज्जर की हत्या के मामले में जांच की बात दोहराई है। अमेरिका विदेश मंत्री मंत्रालय के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने कहा है कि हम ट्रूडो के आरोपों से चिंतित हैं, हम कनाडाई सहयोगियों के से संपर्क में हैं, हमारा मानना है कि ये महत्वपूर्ण घटना है, कनाडा की जांच आगे बढ़े और अपराधियों को सजा मिले। हमने भारत सरकार से कनाडाई जांच में सहयोग करने की जो है वो अपील की है। दरअसल आपके लिए बता दें कि जिस निज्जर यानी कि Khalistani आतंकी को लेकर ये मुद्दा जो है वो गरमाया हुआ है, जिसकी मौत यानी कि हत्या 18 जून 2023 को कनाडा में कुछ अज्ञात लोगों ने गोली मारकर कर दी थी, जिसकी जांच जो है वो कनाडा में चल रही है। और कनाडा के प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने इस बात का आरोप जो है वो भारत की सरकार पर लगाया था, जिसका जवाब जो है वो भारत की सरकार की तरफ से तो दिया ही जा रहा है। और आपके लिए बता दें कि खालिस्तानियों के ऊपर भी लगातार सख्त होती हुई नजर आ रही है भारत की सरकार। Hardeep Singh Nijjar की हत्या की जो जांच है वो चल रही है और इसी दौरान भारत की जो एजेंसियां हैं वो भारत में पलप रहे खालिस्तानियों के खिलाफ भी लगातार एक्शन लेने की तैयारी की जा रही है। वहीं आपके लिए बता दें कि Justin Trudeau को लेकर जो है ये भी चीजें निकलकर सामने आ रही हैं कि Justin Trudeau ने ये आरोप जो है वो कहीं बिना सबूतों के लगाए हैं, क्योंकि आज जो है ये बात जो है वो श्रीलंका के विदेश मंत्री की तरफ से की गई है। और जिस समय पर कनाडा के ओटावा में प्रधानमंत्री Justin Trudeau ने ये आरोप लगाए थे उस समय पर भी उनके पास कोई आरोप नहीं थे। तो बिना किसी सबूत के इस तरीके से आरोप लगाना काफी ज्यादा संगीन है और इसीलिए शायद कई देशों की तरफ से जो है वो आलोचना भी की जा रही है प्रधानमंत्री Justin Trudeau की, यानी कि कनाडा के PM की। अब देखना अहम रहेगा कि भारत सरकार की इस पर क्या प्रतिक्रिया रहती है, क्योंकि भारत सरकार पहले से ही कनाडा को लगातार जवाब दे रहा है। Khalistani हो या फिर आतंकी, इन तमाम लोगों को भी मुंह तोड़ जवाब भारत की सरकार देती है। बात रही कनाडा की, तो आपसी रिश्तों में सुधार की बात जो है वो वहां की सरकार लगातार कोशिश जो है वो कर रही है। जिस तरीके से उनके विदेश मंत्री का बयान आया था, अब पूरे मामले पर जांच चल रही है। वहीं Khalistani आतंकवादियों पर नकेल कसने का काम जो है वो भारत सरकार ने और भी ज्यादा तेज जो है वो भारत में कर दिया है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइए। धन्यवाद।